जब लड़की ने अपने माँ बाप से इस बात को बताया तो उन लोगों ने पुलिस के पास गए और वहाँ पर जाके इन लोगों की शिकायत की। उसके बाद जब जांच में स्कूल के परिसर में चेक किया गया, बाथरूम देखा गया तो वहाँ कॉन्डोम और ब्लेड वगैरह और बाल सब मिले। मोहम्मद अली के द्वारा कहीं ना कहीं लव जिहाद को भी फैलाने का काम किया जा रहा था और उनकी जो सहायक शिक्षक थी, आप बता सकते हैं कि एक महिला शिक्षक शाजिया, जो कि उन्होंने उन लड़कियों को डराया, बाकायदा डराया गया कि अगर उनको आ, किसी भी तरह से अगर बाहर बात जाएगी तो कहीं ना कहीं उन पे आ, कुछ गलत आरोप लगाए जाएंगे, उनके वीडियो वायरल किए जाएंगे। तो क्या किसी भी लड़कियों के साथ ये जो यौन शोषण का मामला है, या आप देख ले जो मैटरनल रेप हो जाए या डिजिटल रेप हो, ये उसी के श्रेणी में आ रहा है। यो जो यौन शोषण का जो शिकार है लगभग तेरह लड़कियाँ हैं। नहीं दोस्तों, बता दूं यूपी के सरकारी स्कूल में अभी क्या चल रहा है। मोहम्मद अली नाम के शिक्षक द्वारा तेरह हिंदू लड़कियों का यौन शोषण का मामला सामने आया है। शाहजहांपुर के तिलहर थाना क्षेत्र के एक स्कूल का यह मामला है, जहां पर हिंदू लड़कियों के साथ यौन शोषण किया जाता था। कंप्यूटर के शिक्षक थे मोहम्मद अली और उनकी सहायिका थी शाजिया। इनके द्वारा लड़कियों को ब्लैकमेल किया जाता था और स्कूलों में आ, आपको मैं फुटेज दिखाऊंगा जहां पर पुलिस की कार्रवाई जब हुई, जब लड़की ने अपने मां बाप से इस बात को बताया तो उन लोगों ने पुलिस के पास गए और वहां पर जाके इन लोगों की शिकायत की। उसके बाद जब जांच में स्कूल के परिसर में चेक किया गया, बाथरूम देखा गया तो वहां कॉन्डोम और ब्लेड वगैरह और बाल सब मिले। आप समझ सकते हैं स्कूल ज्ञान का मंदिर होता है, लेकिन ये जो मामला दिन ब दिन कहीं ना कहीं आपको हर एक जगह से आते ही दिख रहा होगा। जो मोहम्मद अली थे, कहा जा रहा है कि तेरह लड़कियां थी जिनके साथ यौन शोषण किया गया है और कहीं ना कहीं बहुत सारी गलत चीज़ें भी उनके साथ हुई हैं जो उन्होंने बाद में अपने माँ बाप से कही है। वैसे तो स्कूल के सभी शिक्षकों को केस के बाद जो सस्पेंड कर दिया गया है, लेकिन ऐसे मामलाएं यूपी में खास करके जहां पर हिंदू और मुस्लिम की बात कही जाए और उस समुदाय में तो देखने को ज़्यादातर मिलता है। मोहम्मद अली के द्वारा कहीं ना कहीं लव जिहाद को भी फैलाने का काम किया जा रहा था और उनकी जो सहायक शिक्षक थी, आप बता सकते हैं कि एक महिला शिक्षक शाजिया, जो कि उन्होंने उन लड़कियों को डराया, बाकायदा डराया गया कि अगर उनको आ, किसी भी तरह से अगर बाहर बात जाएगी तो कहीं ना कहीं उन पे आ, कुछ गलत आरोप लगाए जाएंगे, उनके वीडियो वायरल किए जाएंगे। ऐसा मामला सामने आया। बताइए, एक महिला शिक्षिका होके कुछ जो हमारी छात्राएं हैं, लड़की छात्राएं, उनके साथ उन्होंने ऐसा दुर्व्यवहार करवाया और एक शिक्षक का नाता जो विद्यार्थी से होता है, गुरु परम आदरणीय होता है, लेकिन आज ये गुरु जो आदरणीय अपना जो रिश्ता है छात्र के बीच का, वो ताड़ ताड़ कर दिए हैं। वीडियो में देखिएगा कि पुलिस की कार्रवाई के बाद किस तरह जो वहाँ से कॉन्डोम वगैरह मिले हैं। आप बताइए, ये जो आपत्तिजनक चीज़ें हैं ये जो स्कूलों में हो रही हैं, और ख़ास करके मैं बता दूं यूपी और बिहार के जितने भी कस्तूरबा विद्यालय हैं, बालिका विद्यालय, वहाँ कमी आपको एक मिलेगी कि जो पुरुष ज़्यादातर मिलेंगे शिक्षक में, लेकिन जो महिला कर्मचारी हैं वहाँ उनकी कमी देखने को मिलती है। और लड़कियाँ कम से कम 15 से 10 साल की एज की होती हैं और पुरुष शिक्षक होते हैं, तो आप समझ सकते होंगे तो कहीं ना कहीं जो गलत भावनाएं और गलत विचारधारा उत्पन्न होती है इन्हीं सब को लेके होती है। और सरकार को ये चाहिए कि कम से कम जहाँ भी बालिकाएं विद्यालय है, कस्तूरबा विद्यालय है, वहाँ महिला कर्मचारी देनी चाहिए, महिला गार्ड देनी चाहिए, महिला शिक्षिका देनी चाहिए, ताकि इन सब मामलों में कमी आए। लगातार ऐसे मामले यूपी से हों, बिहार के अलग-अलग स्कूलों से देखने को मिल रहे हैं कि किस तरह जो पुरुष शिक्षक हैं लड़कियों का यौन शोषण करते हैं, ब्लैकमेल करते हैं, कभी ज़्यादा नंबर देने के मामले में, कभी पढ़ाने के मामले में। ये रेगुलर आप सोशल मीडिया पे देखते ही होंगे। लेकिन यहाँ बात जब धर्म की आ जाती है तो कहीं ना कहीं विवाद बढ़ जाता है। और यूपी में अभी यही मसला हो रहा है कि खास करके मोहम्मद अली होने के कारण और ये मुस्लिम नाम आ जाने के कारण ये मामला और विवाद इतना बढ़ गया है कि बात लव जिहाद तक आ गई है कि आखिर तेरह हिंदू लड़कियां थी और जो शिक्षक था वो मुस्लिम था, इसके कारण विवाद ज़्यादा बढ़ रहा है। आखिर बाद में आ, कहीं ना कहीं ये भी देखने को मिला है ज़्यादातर मुस्लिम शिक्षक द्वारा ये करने को मिलता है। तो मैं ये नहीं कह रहा कि धर्म पे कि आ, मुस्लिम लोगों ने टारगेट ले रखा है या यूपी सरकार लव जिहाद को आ, नाम दे रही है सिर्फ मुस्लिम होने के कारण। आप लोग ये कमेंट में करिएगा कि सबसे पहले कि क्या किसी भी छात्र छात्रा जो लड़कियां होती है, शिक्षक का कर्तव्य क्या होता है? क्या किसी शिक्षक का यह दायित्व नहीं है कि वो अपने छात्राओं के साथ कैसा संबंध रखें? क्या सिर्फ उन्हें गलत नज़रिए से देखना, उनके साथ गलत करना, ये कहाँ तक जायज़ है? और कोई भी घर से जब लड़कियां स्कूल पढ़ने जाती हैं तो स्कूल के गाइडेंस में जाती हैं और स्कूल परिसर ही उनका पूरा घर परिवार होता है और वहाँ रह रहे जो शिक्षक हैं उनके गार्जियन होते हैं। तो क्या किसी भी लड़कियों के साथ ये जो यौन शोषण का मामला है, या आप देख ले जो मैटरनल रेप हो जाए या डिजिटल रेप हो, ये उसी के श्रेणी में आ रहा है। यो जो यौन शोषण का जो शिकार है लगभग तेरह लड़कियां हैं। वैसे तो स्कूल में काफ़ी मामला गंभीर है, तो शिक्षक और सभी शिक्षकों को बर्खास्त किया गया है और लड़कियां पढ़ने नहीं आ रही हैं। ज़्यादातर 35 प्रतिशत वहाँ की जो अटेंडेंस में कमी आई है और 35 प्रतिशत छात्र नहीं आ रहे हैं स्कूल, बस इस डर से। आखिर आगे क्या कार्रवाई होनी चाहिए? अब पूरा मामला देखिए जुडिशरी को गया है, अब लॉ एंड ऑर्डर जो फैसला लेगी, लेकिन ऐसे लोगों को कम से कम कड़ी से कड़ी सजा होनी चाहिए ताकि आने वाले समय में और बाकी बात जो स्कूल हैं वहाँ पर जो लड़की छात्र हैं उनके साथ ऐसा दुर्व्यवहार ना हो। और खास करके ये बात बहुत विडंबना की है कि जो महिला शिक्षक सहायिका शिक्षिका थी शाजिया, उनके द्वारा एक घिनौना काम कराया गया। वो लड़कियों को डराती थी और लड़कियों को ब्लैकमेल करती थी कि अगर वो घर में बताती है तो उसकी वीडियो और कहीं ना कहीं वायरल की जाएगी। बाद में लड़कियों ने अपने माँ बाप को इसके बारे में जानकारी दी, नहीं तो ये यौन शोषण जारी रहता। और मेरा यूपी सरकार से यही निवेदन है और बिहार सरकार से भी और पूरे भारत के देश में जो भी मेरे वीडियो देख रहे हैं, मैं आप लोगों से विनती करता हूं कि ऐसे स्कूलों में आम नागरिक और गार्जियन का काम है कि जाके अपने बच्चों की देखभाल भी करें, वहां जाके जांच पड़ताल करना आपका दायित्व है कि आखिर स्कूल में चल क्या रहा होता है। खास करके जो महिला स्कूल होती हैं जहां सिर्फ लड़कियां पढ़ती हैं, वहां ये मामला ज़्यादा आते हैं। तो अपने अगर परि, आपके पर, परिप्रेक्ष्य में अगर कहीं भी महिला विद्यालय है या लड़की के लिए कॉलेजेज हैं तो वहाँ जाएँ और वहाँ की पुष्टि करें कि क्या लड़कियाँ सुरक्षित हैं, क्योंकि ऐसा देखा जा रहा है कि शिक्षकों के रहते तो अब लड़कियाँ सुरक्षित नहीं है। अभी जैसा माहौल देखने को मिल रहा है कि लड़की सुरक्षित नहीं है शिक्षकों के रहते, और जबकि शिक्षक के ही बेसिस पे लड़कियां जाती हैं स्कूल। अगर शिक्षक ही उनके साथ यौन शोषण करे, रेप करे, तो लड़की किसके बिहाफ पर स्कूल जाएगी? तो गार्जियन का और वहाँ के लोकल नागरिकों का ये दायित्व है कि वो जाएं और वहाँ के स्कूल में चेक करें कि क्या गलत हो रहा है, क्या सही हो रहा है। और आप लोग कमेंट में लिख के भेजिए कि ऐसे लोगों के साथ क्या होना चाहिए जो लड़कियों के साथ यौन शोषण करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को बहुत से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जय हिंद।